मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग Factorisation में आगे बढ़ते हैं एक नए फार्मूला की तरफ। देखिए नया फार्मूला है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर क्या होगा। तो इसका फार्मूला होता है x plus y plus z under bracket, bracket के अंदर फिर एक दूसरा bracket x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. इस फार्मूला का आप कॉपी में लिख करके तीन चार बार रट करके याद कर लीजिएगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ठीक, अब इस फार्मूला को थोड़ा समझते हैं। देखिए if x plus y plus z बराबर जीरो, मतलब यदि x plus y plus z माने ये जो है इसका अगर वैल्यू जीरो हो तो ये अगर जीरो हो जाएगा, ये जीरो होगा तो जीरो से ये पूरा मल्टीप्लाई में ना है। देखिए ब्रैकेट दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ ब्रैकेट है और यहाँ ब्रैकेट है। ठीक, अगर ये जीरो हो गया ये तो जीरो इंटू होल पूरा क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो पूरा जीरो हो जाता है, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा ना। क्यों? क्योंकि x plus y plus z zero हो गया है, तो ये पूरा जब जीरो हो जाएगा, ये पूरा जीरो, तो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा जीरो हो गया। देखिए जीरो हो गया। ठीक है, अब ये minus three x y z को अगर उधर भेजेंगे तो माइनस इक्वल को उधर जाकर प्लस हो जाता है, तो ये minus three x y z क्या हो जाएगा, plus three x y z. ठीक, तो एक नया formula x cube plus y cube plus z cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड। ऐसा कब होगा, जब x plus y plus z zero होगा। वैसे इस फार्मूला का आपको याद रखना है, एक बार और इस फार्मूला को मैं बता दूं, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर x plus y plus z bracket के अंदर, फिर अंडर दूसरा bracket x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. अब देखिए इस पर क्वेश्चंस का प्रैक्टिस। इससे पहला क्वेश्चन है फाइंड द प्रोडक्ट, इंटू करना है किसको, तो x plus y minus z bracket x square plus y square plus z square minus x y plus y z plus z x. अभी अभी ये जो फार्मूला हम लोग पढ़े थे इसी फार्मूला का ये प्रैक्टिस है। ठीक, देखिए वी नो द फार्मूला, यहाँ लिखिएगा वी नो द फार्मूला, हम जानते हैं फार्मूला, क्या जानते हैं, यही वाला x plus y plus z under bracket x cube x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x बराबर x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. देखिए यही फार्मूला है, यही ना, दिस बराबर दिस कहो चाहे दिस बराबर दिस, किसी को पहले किसी को बाद में लिख सकते हैं जब दोनों इक्वल है तो। ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या करना है, ये जो फार्मूला आप जानते हैं उस फार्मूला में प्लस जेड के जगह माइनस जेड रख देना। देखिए एक्स एक्स है, वाई वाई है, सिर्फ प्लस जेड की जगह क्या है, माइनस जेड। तो put minus z on the place of z, z के जगह माइनस जेड, देखिए रख रहे हैं एक्स प्लस वाई, अब प्लस जेड की जगह क्या हो जाएगा, माइनस जेड हो जाएगा ना, x plus y minus z. फिर देखिए x square plus y square है ना, x square plus y square, अब प्लस जेड स्क्वायर है, यहाँ भी क्यों, क्योंकि जेड के जगह माइनस जेड करेंगे तो माइनस जेड का स्क्वायर भी तो प्लस ही जेड स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर देखिए फार्मूला में माइनस एक्स वाई तो माइनस एक्स वाई, फिर माइनस वाई जेड, तो जेड के जगह जब माइनस जेड करेंगे तो माइनस जेड और ये minus y minus minus plus y z हो जाएगा। देखिए, और फिर इस माइनस जेड एक्स है फार्मूला में, तो इस जेड के जगह जब माइनस जेड करेंगे तो ये माइनस और जेड का माइनस प्लस जेड एक्स हो जाएगा, प्लस जेड एक्स। ठीक है स्टूडेंट्स, तो फार्मूला में भी जो है उसमें भी क्या हो जाएगा, जेड के जगह minus z, x cube plus y cube minus z cube हो गया। क्यों, क्योंकि जब जेड के जगह माइनस जेड करेंगे तो माइनस जेड का पावर थ्री, तो माइनस थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई होने पर माइनस हो जाता है। फिर minus three x y z, तो जेड के जगह जब माइनस जेड करेंगे तो ये माइनस यह माइनस प्लस हो जाएगा, plus three x y z, और यही आंसर समझ में आ रहा होगा। एक और देखिए, x minus y minus z bracket में x square plus y square plus z square plus x y minus y z minus plus z x. Again उसी तरीका से we know the formula, क्या फार्मूला है, x plus y plus z under bracket x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x बराबर x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. अब इसमें क्या है, माइनस वाई माइनस जेड है, तो प्लस वाई के जगह माइनस वाई और प्लस जेड की जगह माइनस जेड पुट कर देंगे। Put minus y and minus z on the place of y and z respectively. तो देखिए प्लस वाई की जगह माइनस वाई प्लस जेड की जगह माइनस जेड पुट किए, तो इधर भी ना पुट करना होगा, एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर है तो माइनस वाई का स्क्वायर करेंगे तब भी तो प्लस वाई स्क्वायर ही होगा, क्योंकि माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाता है। फिर प्लस जेड स्क्वायर है तो इसको अगर माइनस जेड स्क्वायर करेंगे तब भी प्लस जेड स्क्वायर रहेगा। माइनस एक्स वाई है तो वाई के जगह माइनस वाई ना पुट किए हैं, तो माइनस एक्स और माइनस वाई तो minus minus plus x y हो जाएगा। देखिए फिर y z minus y z है तो वाई के जगह माइनस वाई और जेड के जगह माइनस जेड ही ना पुट किए हैं। देखिए ठीक, तो माइनस वाई माइनस जेड मिल के प्लस हो गया, तो ये माइनस ज्यों का त्यों रह जाएगा, माइनस वाई जेड रह जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर देखिए माइनस जेड एक्स है तो जेड के जगह अगर माइनस जेड करेंगे तो ये माइनस और जेड का माइनस मिलकर प्लस जेड एक्स हो जाएगा। ठीक, अब ये फार्मूला क्या होता है, तो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. लेकिन फार्मूला में खाली क्या ध्यान रखना है कि वाई के जगह माइनस वाई और जेड के जगह माइनस जेड, तो x cube plus y cube के जगह माइनस वाई का क्यूब प्लस जेड क्यूब के जगह माइनस जेड का cube minus three x y के जगह माइनस वाई जेड के जगह माइनस जेड।
तो एक्स क्यूब माइनस वाई का क्यूब माइनस माइनस हो जाता है, और माइनस जेड का क्यूब भी माइनस। अब ध्यान दीजिए माइनस वाई माइनस जेड मिलके प्लस हो जाएगा, माइनस इंटू माइनस प्लस, अब फिर इंटू माइनस करेंगे तो minus three x y z हो जाएगा और यही आंसर। एक और देखिए, three x minus five y plus four, nine x square twenty five y square plus sixteen plus fifteen x y minus twenty y plus twelve x. इसमें क्या करना है कि एक्स के जगह कितना है थ्री एक्स, वाई के जगह माइनस फाइव, देखिए three x on the place of x, minus five y on the place of y and four on the place of z. जो फार्मूला आप जानते हैं उसमें एक्स के जगह थ्री एक्स, वाई के जगह माइनस फाइव वाई और जेड के जगह फोर रख दीजिए। देखिए रख दिए एक्स के जगह थ्री एक्स, वाई के जगह माइनस फाइव वाई और जेड के जगह फोर, तो x plus y plus z. अब एक्स स्क्वायर तो थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर मतलब माइनस फाइव वाई का स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर मतलब फोर का square minus three x y z, ठीक है। लेकिन ये फिर क्या होता है minus x y, x square y square z square minus x y, तो माइनस एक्स के जगह थ्री एक्स, वाई के जगह minus five y, minus y z minus z x. अब सिंपल कैलकुलेशन है, इसका फर्क होता है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. हाँ, कैलकुलेशन की यही आंसर। अच्छा से इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और समझिएगा, ये समझ में आपको आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। सेकेंड टाइप का क्वेश्चन है फैक्टराइज। पहले था फाइंड प्रोडक्ट, अब फैक्टराइज करना है। क्या है देखिए, one twenty five a cube b cube sixty four c cube minus sixty a b c. ये कैसा है तो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है x cube plus y cube plus z cube है ना, minus three x y z है, तो इसका formula x plus y plus z. तो ध्यान दीजिए one twenty five a cube को फाइव ए का होल क्यूब लिख सकते हैं ना, इतना ही होगा। B cube b cube, sixty four c cube को फोर सी का होल क्यूब, तो ये x cube plus y cube plus z cube हो गया। अब माइनस थ्री एक्स के जगह फाइव है, देखिए वाई के जगह बी और जेड के जगह फोर सी, तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे देखिए इतना ही होगा, ठीक। तो ये क्या हो गया x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. तो फार्मूला क्या होता है x plus y plus z. देखिए एक्स के जगह फाइव है, वाई के जगह बी और जेड के जगह फोर सी, तो x plus y plus z, फिर ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर तो फाइव ए का square, b square y square और z square means four c का स्क्वायर, माइनस एक्स वाई, देखिए एक्स फाइव ए है और वाई बी है, minus y z minus z x है ना, ठीक। अब इसी को कैलकुलेशन कर देना है, ये ज्यों कहते हैं उतार दिए, फाइव ए स्क्वायर पच्चीस a square b square four c का स्क्वायर सिक्सटीन सी स्क्वायर, अब माइनस फाइव ए बी हो गया ना, फिर माइनस फोर बी सी देखिए, फिर minus five into four twenty a c, यही आंसर। ठीक, एक और क्वेश्चन देखिए, two hundred sixteen Twenty seven b cube eight c cube minus ten one hundred eight b c, same ऊपर जैसा है। टू हंड्रेड सिक्सटीन को सिक्स का cube, twenty seven b cube को थ्री बी का होल क्यूब और एट सी क्यूब को टू सी का क्यूब, तो x cube y cube z cube minus three x y z हो गया फार्मूला पर। तो x plus y plus z bracket के अंदर एक्स स्क्वायर तो सिक्स का square thirty six, y square three b का स्क्वायर नाइन बी स्क्वायर और जेड स्क्वायर टू सी का square four c square minus x y, तो एक्स इंटू वाई करेंगे तो एटीन बी हो जाएगा, माइनस वाई जेड तो वाई इंटू जेड कीजिएगा तो three b into two c तो सिक्स बी सी हो गया, माइनस एक्स जेड तो six into two c twelve c हो जाएगा, यही आंसर। ठीक है स्टूडेंट्स, एक और देखिए इवेलुएट है, minus twelve cube seven cube five cube, तो x cube y cube z cube है ना, एक्स के जगह माइनस ट्वेल्व, वाई के जगह सेवन, जेड के जगह फाइव है। अब x plus y plus z कीजिएगा तो ये जीरो हो रहा है, तो अभी अभी फार्मूला में बताए थे कि जब x plus y plus z का वैल्यू जीरो हो तब x cube plus y cube plus z cube three x y z के बराबर होता है। तो यहाँ x plus y plus z zero है ना, तो यह x cube plus y cube plus z cube किसके बराबर होगा, थ्री एक्स वाई जेड का। तो थ्री एक्स के जगह माइनस ट्वेल्व, वाई के जगह सेवन, जेड के जगह फाइव। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इतना आ जाएगा, यही आंसर। ठीक है स्टूडेंट्स, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, फार्मूला है, बहुत यूज होता है कि a plus b plus c का whole cube minus a cube minus b cube minus c cube बराबर थ्री ब्रैकेट में a plus b, b plus c, c plus a. ये बहुत यूजफुल है, आगे भी यूज होगा। ठीक, तो इसको प्रूफ करना है तो ध्यान दीजिए, a plus b plus c का होल क्यूब है तो हम लोग क्या करते हैं कि ए प्लस बी को एक्स मान लिया और सी को वाई, तो यह इस दोनों को एक्स बोल दिए तो एक्स प्लस वाई का होल क्यूब हो गया ना। हम पहले हैं, बहुत पहले पहले फार्मूला पढ़े हैं कि एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, तो x cube plus y cube plus three x y bracket में एक्स प्लस वाई, तो यहाँ उसी पर तोड़ दिए x cube y cube three x y x plus y. ठीक है स्टूडेंट्स, फिर ए प्लस बी का होल क्यूब का यहाँ फार्मूला लगाया तो a cube plus b cube three a b a plus b, और फिर जो है उसको उतार दिए यहाँ पर। ठीक है, इसमें क्या किए हम लोग, देखिए ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब को एक साथ, यहाँ three a b a plus b है, यहाँ थ्री ए प्लस बी और यहाँ ऐसा है, तो थ्री ए प्लस बी दोनों में कॉमन है ना, थ्री ए प्लस बी, तो थ्री ए प्लस बी को कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ क्या बच गया ए बी, देख रहे हैं, और यहाँ ये पूरा। अब इस बाकी तो जो कहते हैं उतर रहा है नीचे तक, ये जो ब्रैकेट इसको फैक्टराइज किए हैं, यहाँ से ए कॉमन होगा तो बी प्लस सी, यहाँ से सी कॉमन होगा तो बी प्लस सी, फिर बी प्लस सी दोनों में कॉमन है, कॉमन लेंगे तो ए प्लस सी। ठीक, अब इतना हो गया, तो a plus b plus c, c का होल क्यूब का ना ये वैल्यू है। अभी a cube b cube c cube को इधर ले गए हम लोग तो माइनस में हो गया, बराबर इतना ये प्रूफ हो गया। इसको स्क्रीनशॉट लेकर के आराम से बार बार देखिएगा, समझ लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ठीक, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।